हेलो फ्रेंड्स, रूमी की किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ चिकन 65 की रेसिपी जो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में और बहुत झटपट बन जाती है। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है 300 ग्राम Boneless Chicken, जिसके मैंने छोटे छोटे पीस करा दिए हैं, देखिए इस तरह से, और इसे तीन चार पानी से बहुत अच्छी तरह से धो लिया है। अब एक बड़े से बोल में दो tablespoon पहले मैदा डालेंगे। चिकन को मैरिनेट करने के लिए बड़े बर्तन की ज़रूरत होगी, तो बर्तन आप बड़ा ही लें। दो tablespoon Corn Flour डालेंगे। एक छोटी चम्मच से थोड़ा कम कुटी हुई काली मिर्च, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच नमक, एक चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट, दो चम्मच दही और एक अंडा फोड़ करके इसमें डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को किसी बड़े स्पून की सहायता से मिला लेंगे अच्छी तरह। देखिए मैं किस तरह से मिला रही हूँ। जिस कटोरी में दही था उसमें थोड़ा सा पानी घोल करके इसमें डाल देंगे। एक से दो tablespoon ही पानी डालें, ज़्यादा नहीं डालें, वरना फिर ये एकदम पतला हो जाएगा। इसे अच्छी तरह से तीन से चार मिनट तक मिलाना है ताकि सभी इंग्रेडिएंट्स एक साथ हो जाएं। और अब इसमें चिकन के पीसेस मिला देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। अब चिकन पीसेस को मसालों के साथ दो तीन मिनट तक अच्छी तरह से मिलाएंगे और फिर इसे ढक करके तीन चार घंटे के लिए रख देंगे। तीन से चार घंटे के बाद किसी पैन में या किसी कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। मैंने रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है। तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तब इसमें मैरिनेटेड चिकन पीसेस को डालते जाएंगे। एक बार में अपने सहूलत के हिसाब से चिकन डालें। चिकन 65 को बनाना जितना आसान है, खाने में ये उतना ही लाजवाब लगता है। chicken fry करते समय एक बात का ख्याल रखें कि गैस का फ्लेम ना ही हाई पे हो और ना ही लो हो। मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे पकाएंगे। चिकन 65 को शाम के स्नैक्स के तौर पर ले सकते हैं। इसके अलावा इसे फ्राइड राइस के साथ लिया जा सकता है। इफ्तार पार्टी के लिए भी ये एक अच्छा ऑप्शन रहेगा।
चिकन दोनों साइड से अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है तो अब इसे हम किसी प्लेट में निकाल लेंगे। इसे निकालते समय बहुत ही सावधानी की ज़रूरत है कि गरम तेल कहीं छींटा न पड़ जाए तो इसे सावधानी से निकाल लें। और इसी तरह से बाकी बचे हुए चिकन पीसेस को भी फ्राई कर लेंगे। चिकन की जितनी मात्रा है, आप उसी हिसाब से उसे दो या तीन या चार बैच में फ्राई करें। दूसरा बैच भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। देखिए कितना क्रिस्पी लग रहा है। तो अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। चिकन 65 को मैं उसके ओरिजिनल तरीके से ही बनाऊंगी। इसके लिए एक कढ़ाई में दो tablespoon तेल गरम करेंगे। तेल गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब इसमें डालेंगे लहसुन। एक tablespoon के करीब लहसुन बारीक कटी हुई मैंने डाली है। आधा इंच का बारीक कटा हुआ अदरक, आठ दस कड़ी पत्तियाँ और दो से तीन हरी मिर्च को बीच से चीरा लगाकर और काट करके मैंने डाल दिया है। अब गैस का फ्लेम ऑन करके इसे तब तक भुनेंगे जब तक कि लहसुन और अदरक की एक अच्छी सी खुशबू आने ना लगे और ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। बिल्कुल गर्म तेल में अगर लहसुन डालेंगे या अदरक डालेंगे तो ये तुरंत ही जल जाएगा। इसलिए तेल जब बिल्कुल गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और तभी लहसुन, अदरक, मिर्च वगैरह डालें। अदरक और मिर्च की जब अच्छी सी खुशबू आने लगेगी और इसका कलर हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इसमें चिकन डाल देंगे। बहुत ज़्यादा इसे लाल नहीं करना, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है। लहसुन का कलर हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है और इससे अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो अब इसमें मैं फ्राई की हुई चिकन डाल दूँगी। ऊपर से आधी छोटी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च और आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स भी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह एक से दो मिनट तक मिलाएंगे। इस दौरान गैस का फ्लेम या तो बिल्कुल लो पर रखें या फिर ऑफ कर दें। दो चम्मच hot and sweet tomato sauce डालेंगे और फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि ये पूरे चिकन में अच्छी तरह से लिपट जाए। इसे गर्मा गर्म ग्रीन चटनी या सॉस के साथ सर्व करेंगे। Thanks for watching.